प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। आशा करते हैं आप सभी अपने घर पे स्वस्थ होंगे। दैनिक पठन पाठन की क्रिया में Mission Shikshan Samvad की ओर से आज हम लेके आए हैं कक्षा पाँच का पाठ छः, हरियाली। पहले हम इस कविता का सारांश पढ़ेंगे। बसंत ऋतु में मन को अच्छी लगने वाली हरियाली चारों तरफ फैल गई है। ऐसे हरे भरे वातावरण में हरियाली देखकर चिड़िया चहकने लगी हैं, फूलों की कलियाँ चटकने लगी हैं। पृथ्वी पर मधुर क्रियाकलाप आरंभ हो गया है। नई कोपलों में लालिमा फूट निकली है। चारों तरफ मन लुभाने वाली हरियाली आ गई है। दक्षिण से आने वाली हवा कह रही है कि मैं अनोखी हूँ और सर सर मर मर सर सर मर मर करते आकाश, जल, पृथ्वी पर फेरी लगाते हुए सूर्य को बता रही हूँ। मेरी इस गति से बसंत ऋतु आने वाली है। दक्षिण से चलने वाली मैं हवा अनोखी हूँ। हम रसदार कोमल फूल हैं। हम दुख के क्षणों और कठिनाइयों में प्रसन्न रहकर ओस और कांटों में भी खिल रहे हैं। संसार में चांदी के समान निर्मल मुस्कान हमने ही फैलाई है। हम रसयुक्त कोमल फूल हैं। अब शब्दार्थ सरस रस से पूर्ण, हास हँसी, मलय समीर दक्षिण से आने वाली हवा, रवि सूर्य, बिखेरा फैलाया, मधुदिन बसंत ऋतु, नभ आकाश, किसलय कोपल। अब अगला प्रश्न, फूल से हमें क्या शिक्षा मिलती है? सही निशान लगाइए। हमें दुख के क्षणों और कठिनाइयों में भी प्रसन्न रहना चाहिए। नीचे दी गई पंक्तियों का भाव स्पष्ट करो। आप लोग खुद इस वाक्यांश को पढ़िएगा और उसके बाद जो आपको ये अर्थ दे रखा है उसके अकॉर्डिंग इसका अर्थ लिखिएगा। कविता की पंक्तियों के अंत में आए समान तुकांत वाले शब्दों को छांटकर लिखो। निर्मल, कोमल, कलियाँ, रंगललियाँ, फेरी, मेरी, लाली, हरियाली। नीचे लिखे शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो। फूल, कुसुम और सुमन, नभ, आकाश, गगन, समीर, वायु, हवा, रवि, भानु, सूर्य।
हाँ फूल ने अपनी क्या विशेषता बताई है? फूल ने रसयुक्त कोमलता के साथ ओस व कांटों में भी खिलते रहने को अपना गुण बताया है। समीर फेरी देकर क्या कहता है? समीर हवा फेरी देकर कहती है कि मैं अनोखी हूँ और मेरी गति से बसंत ऋतु आने वाली है। सरसर मरमर सरसर मरमर में समीर का कौन सा गुण प्रकट हो रहा है? सरसर मरमर की आवाज़ से बगैर एक पल भी रुके तेज गति में समीर के चलने का गुण प्रकट हो रहा है। हरियाली आने पर प्रकृति में क्या क्या परिवर्तन दिखाई देते हैं? हरियाली आने पर चिड़िया चहकती हैं, कलियाँ फूल बनने लगती हैं और नई कोपलें फूटने लगती हैं। अगला उदाहरण के अनुसार नीचे लिखे शब्दों को वर्णमाला के क्रम में लिखो। उदाहरण, मलय, कोमल, चांदनी, समीर, धरती का वर्णमाला के अनुसार क्रम होगा कोमल, चांदनी, धरती, मलय, समीर, अब। फूल, बिखेरा, किसलय, मनभाई, दिन, जल, थल, गति। उत्तर है इसका किसलय, गति, जल, थल, फूल, बिखेरा, मनभाई, सरस। कविता को अपनी कॉपी में लिखो और याद करो। अगला प्रश्न, पथिक सरता के जल से किस प्रकार सुख पाता है? प्यासा पथिक शीतल जल पीकर सुख पाता है। सरिता से हमें क्या सीख मिलती है? सरिता कविता से हमें परोपकार करने तथा सदा गतिमान रहने की शिक्षा मिलती है। धन्यवाद बच्चों, अगले अंक के साथ आपसे कल फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।